आज मैं आपके साथ एकदम लगातार चल रही खांसी को एकदम बंद करने का कारगर नुस्खा बता रही हूँ दोस्तों। इसके लिए ना तो आपको पकाने का झंझट है, ना ही आपको भूनने का झंझट है और ना ही इसमें आपको कुछ ज़्यादा मिलाने का झंझट है। बिल्कुल सिंपल और एकदम रामबाण सी जो आज की रेमेडी है ना, ये बता रही हूँ आपको। जब भी कभी आपको लगातार खांसी चलती है, जैसे रात में हम सो जाते हैं ना, खांसी शुरू हो जाती है दोस्तों, और वो खांसी रात को जो शुरू हो जाती है ना ठंड के मौसम में, बस फिर वो खांसी रुकने का नाम नहीं लेती है। तो उसको आप तुरंत कैसे बंद करें, उससे आप तुरंत रिलीफ कैसे पाएँ, वो नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बेहद ही कारगर और बिल्कुल आजमाया हुआ नुस्खा है। आपको एक बार में ही तुरंत आराम मिलेगा, जैसे आपको खांसी आ ही नहीं रही थी। ये आप दिन में भी आजमा सकते हो जब आपको लगातार खांसी शुरू हो जाती है उस समय दोस्तों, और आप इसे रात में भी जब आपको खांसी उठती है तो आप ले सकते हो। इसकी जो पूरी विधि है बनाने की वो मैं आपको बता देती हूँ, साथ के साथ आप इसे बनाकर भी अपने पास रख सकते हैं। कई बार क्या होता है, किसी किसी को रात में ज़्यादा खांसी उठती है सोने के बाद में, तो उस टाइम भी आप इसे ले सकते हैं। खांसी एकदम बंद हो जाएगी और आप इसे तीन चार दिन लगातार इस तरीके से ले लेंगे ना तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, चाहे आपको कितने भी दिन से खांसी हो रही हो या फिर पुरानी खांसी हो गई हो, तो आप इसे आजमा सकते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पे दोस्तों हल्दी ले लेनी है। हल्दी आपको पता ही है, हल्दी के अंदर इन्फ्लेमेटरी, एंटीफंगल और एंटीबायोटिक गुण होते हैं दोस्तों। बेहद ही कारगर होती है ये खांसी जुकाम इन सभी चीज़ों के लिए। इसके साथ में हमें एक चीज़ और लेनी है, बस दो चीज़ों से ही ये जो रेमेडी है ना आपकी बनकर तैयार हो जाएगी। दूसरा हमारे पास शहद दोस्तों, क्योंकि हम इस रेमेडी को बनाने के लिए ना पका रहे हैं ना भून रहे हैं, सिर्फ आपको हल्दी पाउडर और शहद ले लेना है, दो ही चीज़ आपको लगेंगी। जैसे आपने वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर लिया ना तो एक चम्मच आपको शहद लगेगा। बनाने का तरीका आप यहाँ पे देख लें। जो हमने यहाँ पे ये चम्मच ली है ना दोस्तों, बिल्कुल छोटी है ये, तो इस चम्मच से आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लेना है। जो आपके घर में होती है ना खाना खाने वाली चम्मच, उसका चौथा हिस्सा आपको लेना है। ज़्यादा हल्दी का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। मैं आपको सिर्फ एक बार के लिए बनाना बता रही हूँ। अगर आपको आराम लगता है ना तो आप इसे दो तीन दिन के लिए भी बनाकर रख सकते हो, लेकिन बेटर ये होता है कि आप इसे ताज़ा बनाएं, क्योंकि इसको बनाने में आपको ना मिनट लगेगी ना घंटे लगेंगे, सिर्फ ये तीस सेकंड का काम है। आप इसे तुरंत बनाकर ले सकते हैं, तो ज़्यादा फ़ायदा करती है आपको ये। वन फोर्थ चम्मच आपको यहाँ पे हल्दी ले लेनी है, जो आपके घर में होती है खाना खाने वाली। मेरे पास ये छोटी है इसलिए मैंने आधा चम्मच ले लिया है। अब इसमें मिलाएंगे शहद। शहद भी आप थोड़ा-थोड़ा करके मिलाएं, जिससे कि ज़्यादा ना हो इसके अंदर शहद, क्योंकि कई बार चम्मच जो है ना सबकी छोटी बड़ी होती है दोस्तों, तो उसके हिसाब से आप क्या करें, इसमें थोड़ा-थोड़ा शहद डालें। एक चम्मच शहद हमें लगेगा थोड़ा थोड़ा डालें, मिक्स कर ले, फिर आपको लगे ये थोड़ा सा गाढ़ा है या इसमें पाउडर बच गया है हल्दी का तो आप और डाल सकती हैं। तो मैं भी ऐसे ही आपको बनाकर दिखा रही हूँ। मैंने बिल्कुल आधा चम्मच शहद इसमें डाल लिया है। शहद डालने के बाद में ये अच्छे से मिक्स नहीं हुई है तो इसमें थोड़ा सा और डाल लेंगे। इसी तरीके से बनाएं। ऐसा करेंगे तो इसमें किसी भी चीज़ की मात्रा जो है ज़्यादा नहीं होगी, एकदम परफेक्ट बनकर ये तैयार होगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे अब इसमें जो शहद की मात्रा है ना एकदम परफेक्ट है। बस ये इसी तरह का आपको बनाना है। जब आपको लगेगा ये एकदम अच्छे से बन गया है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी आपको नहीं करना है, बस ये ऐसा बनना चाहिए। इसका मतलब ये एकदम तैयार है, शहद की ज़रूरत नहीं है, हमने हटा दिया है। अब बस अब दूसरी जो रेमेडी है उसमें तो आपको शहद भी नहीं लगेगा दोस्तों। अब इसका लेने का तरीका आप जान लें। यहाँ पे आपको क्या करना है, चम्मच की सहायता से ये टोटल हमारा एक चम्मच बनकर तैयार हुआ होगा। तो आप क्या करें, जैसे आप चम्मच से थोड़ा थोड़ा करके इसको चाटना चाहते हैं तो वैसे खा सकते हैं, नहीं तो आपको ये इतना लेना होता है। यानी आप वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच शहद डालेंगे ना, उसका आधा भी बनाकर एक बार लेंगे ना आप, तो आपको बेहद लाभ मिलेगा दोस्तों। शुरुआत में क्या है, आप ज़्यादा इसका सेवन ना करें, है ना, थोड़ा थोड़ा करके खाएं, क्योंकि खाने में भी थोड़ा सा अटपटा लगता है, हल्दी होता है तो, लेकिन मीठे के साथ चल जाता है। और खांसी को तो ये तुरंत बंद कर देता है। रात के समय में अगर आपको ऐसी समस्या होती है ना तो आप बनाकर भी रख सकते हो अपने पास में, ढककर इसको रख ले बनाकर। जब आपको लगे खांसी आने वाली है तो आप थोड़ा थोड़ा करके इसको चाटें, एकदम से इसको ना निगले, इसको बिल्कुल हल्का हल्का सा आपको गले में लगने देना है आपके, जिससे कि जो खांसी आपको परेशान कर रही है ना वो पूरी तरह से चली जाए। अगर आप इसको भरकर और एक बार में ही खा गए ना दोस्तों तो उससे आपको आराम नहीं होगा। बिल्कुल धीरे धीरे से, जैसे आप टॉफ़ी खाते हैं ना उसका रस निगलते हैं धीरे धीरे, इसी तरीके से आपको ये भी अच्छे से धीरे धीरे निगलनी है। ध्यान रखना इसके बाद में आपको पानी वगैरह कुछ नहीं लेना है, सिर्फ इसको खाकर आप सो जाएं। और अगर आप इसे दिन में ले रहे हैं तो भी आपको एक दो घंटे तक इसके बाद में कुछ नहीं खाना है, कम से कम एक घंटा आप इसे ऐसे ही रहने देना। आप देखना आपको कितनी जल्दी आराम होगा। अब इसके बाद में दूसरी जो रेमेडी हमारी वो देख लेते हैं। इसके लिए हमने ली है यहाँ पे काली मिर्च। दोस्तों काली मिर्च भी जो होती है ना आपके गले के लिए, जो गला खांस खांस कर आपका छिल जाता है ना, लगातार खांसी चलती है तो गले में छाती में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, तो उसमें आपको बेहद लाभ देगा। कैसी भी भयंकर खांसी आपको चल रही हो तुरंत बंद हो जाएगी। आपको करना क्या है, सिर्फ दो काली मिर्ची ले लेनी है और जब भी आपको खांसी लगे ना दोस्तों, रात को जब खांसी उठ जाती है तब आप अपने मुंह में डालकर काली मिर्ची को बिल्कुल धीरे धीरे से चबाकर इसका रस पूरा गले में लगने देना। आप देखना आपकी खांसी जो है ना पूरी एकदम से बंद हो जाएगी। और अगर आप इसे कंटिन्यू 3-4 दिन तक अपना लेते हैं ना, दिन में भी शाम सुबह 2 बार करना इसको आप, अगर आपको ज़्यादा खांसी की दिक्कत है तो आपकी जो खांसी है ना पूरी तरह से चली जाएगी, आपको दवाई लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इतनी कारगर होती है। इसके लिए आपको ध्यान ये रखना होता है, किसी को सूखी खांसी होती है ना तो बस इनको हल्का सा आप घी में फ्राई करके चबाए तो सूखी खांसी भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी हमारी आज खांसी को एकदम बंद करने के लिए कारगर सी रेमेडी। अगर आपको पसंद आई हो ना तो प्लीज़ ये ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिल सके, क्योंकि आजकल सर्दी जुकाम होने के बाद में और जो खांसी रह जाती है ना दोस्तों, वो सभी को बेहद परेशान करती है। आप वीडियो को इतना शेयर करना ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिल सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।